मानिय अध्यक्षब होदाया सई हम कौन होते हैं जो आपकी आँख में आँख डाल सके हैं तो गरीम मां का बेटा पिछडी जाती में पैदा हुआ गाउं से आए हैं आपको नामदार हैं नामदार हम तो कामदार हैं आपकी आँख में आँख डालने की हम्मत हमारी नहीं है हम नहीं डाल सकते और इतियास गवाँ है अध्यक्ष महोदय जी इतियास गवाँ है सुपास चंद्रबोज ने कभी आख में आग डालने की कोशिश की उनसे के साथ क्या किया गया बुरार जी भाई देशाई गवाँ है उन्होंने आख में आख डालने की कोशिश की क्या किया गया जैप्रकान नारायन गवाँ है उन्होंने आख में आख डालने की कोशिश की उनसे साथ क्या किया गया चौदरी चनंसी उन्होंने आँख में आँख डालने की कोशिश की उनके साथ क्या किया सरदार बलब भाई पटेल ने आँख में आँख डालने की कोशिश की उनके साथ क्या किया गया चंदर सेखर जी ने आँख में आँख डालने की कोशिश की क्या किया गया अरे प्रणव बुखर जी ने आँख में आँख डालने की कोशिश की थी, उनके साथ भी क्या किया गया था, मैं सारा कच्चा चिठा खोल सकता, ये आँख में आँख, और इसलिए आँख में आँख डालने की कोशिश करने वालों को कैसे अपमानित किया जाता, कैसे उनको ठोकर मारके निकाला जाता है एक परिवार का इतियाज इस देश में अंजान नहीं है और हम तो कामदार है बला हम नामदार से आँख में आँख कैसे काच और आँखों की बात करने वालों की आँखों की हरकतों ने आँख तीवी पे पुरा देश देख रहा है कैसे आँख खोली जा रही है कैसे बंद की जा रही है यह आँखों का खेल माने देख महुद है जी लेकिन आँख में आँख डूल करके आज सत्य को कुछला गया है बार बार कुछला गया है सत्य को बार बार रोंदा गया यहां कहा गया कॉंग्रेस ही थी जीएश्टी में पेट्रोलियम को क्यों नहीं लाए मैं ज़रा पूछना चाहता हूँ अपने परिवार के इतिहास के बाहर भी को तो कॉंग्रेस का इतिहास है अपने परिवार के बाहर कॉंग्रेस सरकारों का भी इतिहास है अरे जवा इतना तो ध्यान रखो जब UPA सरकार थी तब पैट्रोलियमों को बहार रखने का GST के बहार रखने का निरणाए आपकी सरकार ने किया था आपको ये भी मालूम नहीं है ये है ABP News आपको रखे आगे